दोस्तों, आज यदि मैं आपको कहूँ कि ये gulab jamun में हमने कोई ना कोई मावा इस्तेमाल किया हुआ है, ना कोई एक्स्ट्रा मिल्क पाउडर या फिर कोई एक्स्ट्रा मिल्क यूज़ किया है, इसे सिर्फ हमने गेहूं के आटे से बनाया है। हाँ जी, वही आटा जिससे हम नॉर्मली चपातियाँ या फिर फुल्का वगैरह डालते हैं। सिर्फ एक कप आटे से हमने इतने ज़बरदस्त gulab jamun बनाया है। तो चलिए पूरी प्रोसेस जान लेते हैं।
दोस्तों, यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आती हो तो वीडियो के नीचे दिए हुए लाल बटन को प्रेस कर कर उसकी नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके।
gulab jamun बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें एक मोटे तले वाला कोई पैन वगैरह ले लेना है, क्योंकि जब हम आटा इसमें भूनेंगे तो ये नीचे ना लगने पाए। उसके बाद हमें सबसे पहले घी को डालना है और उसे अच्छे से स्लो फ्लेम पे मेल्ट होने देना है। और जब ये घी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तो उसमें हम यहाँ 200 ग्राम उतना गेहूं का आटा ले लेंगे और उसको अच्छे से डाल के उसको अच्छे से स्लोली स्लोली हम स्पून से चलाते रहेंगे। हमें ये आटे को तब तक चलाना है जब तक ये अच्छा सा एक इसमें गोल्डन सा कलर आने के साथ ही साथ एक सौंधी सौंधी सी खुशबू ना आने लगे, तब तक हमें उसे धीमे धीमे इसी तरह से चलाते रहना है। बीच में थोड़ा रुकते जाना है और आप देखते जाओगे कि जिस तरह से समय बीतता जा रहा है यहाँ ये बहुत अच्छे से हमारा भुने जा चुका है। अब इसको साइड में रख लेंगे और सबसे पहले तो हम यहाँ चाशनी बना लेंगे। वो जब तक ठंडा होता है तो यहाँ मैंने एक गिलास उतना पानी डाला है और उसी के साथ 100 ग्राम उतना मैंने शुगर लिया है। शुगर डालने के लिए डालने के बाद थोड़ा सा हम इलायची डाल देंगे ताकि जो हमारा चाशनी में अच्छा सा एक इलायची का फ्लेवर आ जाएगा। इसको हम इसी तरह से स्टेर करते रहेंगे और साथ ही साथ चलाते रहेंगे। थोड़ी देर बाद जब ये इस तरह से उबाल आ जाएगा तो हम इसको बंद कर देंगे, क्योंकि हमें सिर्फ चाशनी बनानी है, इसका पाक नहीं बनाना है। तो यहाँ ऑलमोस्ट हमारा पानी बन गया है। अब हम इसको ठंडे के लिए गैस का फ्लेम बंद करके साइड में रख देते हैं और ये भी तब तक ठंडा हो गया है। तो अब यहाँ देख सकते हो आप कितना अच्छा सा हम छू सक रहे हैं, इस तरह से ये रूम टेम्परेचर पर आ गया है। अब इसमें हम अब दूध ऐड करेंगे। तो दूध हमें यहाँ अस्सी एम एल उतना पूरा लगने वाला है, लेकिन हम पूरा ना डालते हुए थोड़ा-थोड़ा डालते जाएंगे और इसको हम जिस तरह से हम चपाती का डो लगाते हैं बस उसी तरह हमें थोड़ा-थोड़ा दूध डालते जाना है और इसका अच्छा सा एक डो बना लेना है। थोड़ा सा हम इसको कड़ा, कड़ा गूँथेंगे, क्योंकि अगर हम इसको कड़ा नहीं गूँथेंगे तो जब हम इसके बॉल बनाएंगे तो वो पिघल जाएंगे, तेल में भी इसका फूटने का डर रहेगा। तो इस तरह से हमने ऑलमोस्ट 80 एम एल दूध से पूरा इस तरह का डो बना लिया है। और डो बनाने के बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए इसी तरह साइड में रेस्ट के लिए रख देंगे। और जैसे ही रेस्ट के बाद हम इसको इस तरह से गोल गोल शेप दे देंगे और देखिए इसी तरह से हमें गोल या फिर आप लंबा गोल भी इसको शेप दे सकते हैं। तो मैंने इसी तरह से हमारे सारे gulab जामुन बना के रेडी कर लिए हैं। अब आ जाते हैं हम तलने की प्रोसेस में। तो यहाँ दूसरी तरफ हमने ऑलमोस्ट तेल को हीट कर लिया है और हीट करने के बाद में उसको थोड़ा सा उसका जो फ्लेम है थोड़ा सा स्लो कर दिया है। और जब स्लो करने के बाद हमें धीरे धीरे से इस तरह से डालते जाने हैं, क्योंकि जब हमने इसको गेहूं के आटे से बनाए हैं तो आप समझ सकते हो कि इसमें जामुन वगैरह या फिर खोया वगैरह इस्तेमाल न होने से ये ऐसे फुसफुसे नहीं है। तो इसलिए थोड़े से इसको हम जब तलेंगे तो बहुत ही ज़्यादा स्लो फ्लेम पे तलने के साथ ही साथ इसको कंटिन्यूसली घुमाते जाएंगे, ताकि होगा यूँ कि ऊपर जिस तरह से वो गोल्डन कलर आ रहा है उसी तरह ये अंदर तक भी अच्छे से खस्ता तले जाए। तो इसलिए हम उसको स्लोली स्लोली इसी तरह से करते जाएंगे। तो देख सकते हो आप यहाँ हमने ऑलमोस्ट पाँच मिनट हो गए हैं मुझे तलते तलते, पाँच से सात मिनट। अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। देखिए कितना गुलाबी गुलाबी सा हमारा गोल्डन कलर इसको आ गया है। और इसको हम सारा बाहर निकाल के वो जो हमने चीनी वाली चाशनी बनाकर रखी थी उसमें इसको तुरंत ही यहाँ से निकाल के उसमें डाल देंगे। तो ये गर्मा गर्म होने की वजह से तुरंत ही ये ऑब्ज़र्व कर लेंगी। यदि आपको फिर भी ऐसा लगे कि आपके जो gulab जामुन हैं ये सख्त बने हैं तो आपको चाशनी के साथ इसको पाँच मिनट तक गर्म कर लेना है। उससे जब चाशनी अंदर तक जाने के साथ ही साथ आपकी जो gulab जामुन है बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी बन जाएंगे। तो इस तरह से डाल के हमें उसे जब भी हमारे घर कोई गेस्ट आए और ऐसी हालत हो जाए कि खवा वगैरह ना हो तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए।